जो नालायक अपनी नब्बे वर्ष की मां को कतार में लगा देते हो, उनको क्या पता माओ के सम्मान क्या होता है। मैं यहाँ shaheen bagh का जिक्र आपके सामने करना चाहता हूँ, आता हूँ। योगी ने क्या कहा? shaheen bagh की माओ के लिए कहा गया कि माएँ बिकाऊ हैं, अपनी माँ को तो चार हजार के लिए कतार में लगाते हो तो लगता है कि सबकी माँ कतार में लगने वाली है क्या? उन्होंने कहा भारत में घुसपैठियों को पहचानने के लिए पोहा का इंतजाम होना चाहिए, पोहा खाने के अंदाज से पता लग जाएगा कौन घुसपैठिया और कौन घुसपैठिया नहीं है। उन्होंने कहा भारत में घुसपैठियों को पहचानने के लिए पोहा का इंतजाम होना चाहिए, पोहा खाने के अंदाज से पता लग जाएगा कौन घुसपैठिया और कौन घुसपैठिया नहीं है। तो मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि मोदी जी, ये एनपीआर, एनआरसी और सीएए के खिलाफ तो पूरा भारत खड़ा है, बाबा साहेब के संविधान के साथ खड़ा है, आपके संघ के विधान के खिलाफ खड़ा है, लेकिन पोहा पार्टी पूरे भारत में आप करो और सब लोगों को पोहा खिलाओ भारत में और उससे पहचान कराओ कौन-कौन घुसपैठिया है, इसके लिए हम आपका समर्थन करते हैं। पूरे देश के अंदर पोहा पार्टी होनी चाहिए। मेरे भारत में बेरोजगार छत्तीस बेरोजगार रोजाना आत्महत्या कर रहे हैं, बेरोजगारों को रोजगार नहीं दे पा रही सरकार, और जो रोजगार कर रहे हैं सरकारी संस्थानों में उन्हें वेतन नहीं दे पा रही है। बेटियां सड़क से लेकर बाबाओं के आश्रम में सुरक्षित नहीं है, बलात्कार, गैंग रेप और जिंदा जलाने की घटना हो रही है, बेटियां सुरक्षित नहीं है। व्यापारी आत्महत्या कर रहे हैं, उद्योगों पर ताले लग रहे हैं और सीमा पर चीन ने भी कब्जा कर लिया, सीमा भी सुरक्षित नहीं है। हमारे देश में जीडीपी का स्तर, हमारे देश के लोकतंत्र का पायदान, हमारे देश में रुपए की कीमत और हमारे देश में प्रधानमंत्री के पद की गरिमा रफ्तार किससे गिर रही है, ये भी नहीं बच पा रही है। न प्रधानमंत्री के पद की गरिमा बच पा रही है, न हमारे देश में जीडीपी बच पा रही है, न हमारे देश में रुपए की कीमत बच पा रही है, न बेटियों की इज्जत बच पा रही है। तब क्या करें? तो और महंगाई का अंबार है, तो पूरे मामले को दरकिनारा करके भारत के लोगों को गुमराह करने के लिए और बाबा साहेब की अध्यक्षता में बने संविधान का अपमान करने के लिए हमारे देश में नागरिकता कानून को बदली करके ये धार्मिक आधार पर देने का कानून बनाया गया। एक, दो, इनका एक गोल वर्कर थे संघ के, गोल वर्कर ने कहा था भारत में शूद्रों से और ईसाइयों से तमाम नागरिक अधिकार छीन लेने चाहिए। मैं डी एस फ़ोर के दर्शकों को बताना चाहता हूं कि ये दूसरा काम ये कर रहे हैं, बाबा साहेब के संविधान को खत्म और कमजोर करके ये संघ के उस विधान को लाने वाले हैं जिसके कारण मेरे भारत में तीस करोड़ भूमिहीनों की नागरिकता पर सवाल खड़ा हो जाएगा, पंद्रह करोड़ बेघर लोगों के जो घुमंतु हैं, सॉरी घुमंतु जाति के, उन पंद्रह करोड़ लोगों की नागरिकता पर सवाल खड़ा हो जाएगा। क्या पेश करेंगे वो? एक करोड़ सत्तर लाख बेघर लोगों की नागरिकता पर खतरा मंडराने लग जाएगा और आठ करोड़ तैतालीस लाख आदिवासियों की नागरिकता पर सवाल खड़ा होगा। यही नहीं, इसके अलावा बहुत बड़ी है आबादी। सरकार के आंकड़े हैं, सन सत्तर तक मात्र छियासठ फीसदी लोग साक्षर होते थे। तो किसी को भी भारतीय नागरिक बताने के लिए आपका मतदाता पहचान पत्र नहीं चलेगा, आपका आधार कार्ड नहीं चलेगा, आपका पैन कार्ड नहीं चलेगा, आपका राशन कार्ड नहीं चलेगा, और मैं कह रहा हूं सेना में सेवानिवृत्ति भी नहीं चलेगी। जो आपने देखा होगा कि आसाम का एक सिपाही भर्ती हुआ था, सूबेदार रिटायर हुआ, कारगिल युद्ध में उन्हें सम्मान मिला। सैदुल्लाह की मैं बात कर रहा हूं, उनको दस दिन जेल में रहना पड़ा डिटेंशन सेंटर में। तो इसलिए इस पूरी प्रक्रिया से ध्यान हटाने के लिए ये पूरा षड्यंत्र किया जा रहा है और तब लोगों को अब एनआरसी, सीए और उस पर लगाया गया। जी
रावत जी, अभी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का भी कुछ दिन पहले ही बयान आया था योगी जी का, उन्होंने ये कहा है कि जो पुरुष हैं वो रजाई में हैं और महिलाएं रोड पे हैं बच्चों के साथ में लेकर के।
नहीं नहीं, देखिए योगी जी का कोई गलती नहीं है, संस्कार का मसला है। हमारे देश में प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठे नरेंद्र मोदी जी ने, उनकी सरकार ने हजार और पांच सौ रुपए के नोटों को बंद किया, प्रचलन से बाहर किया। नब्बे साल की मां, मोदी जी की नब्बे वर्ष की मां चार हजार रुपए बदली कराने के लिए बैंक के कतार में लग गई। 2016 का मैं जिक्र कर रहा हूं, ओरिएंटल बैंक के बाहर कतार में लगी चार हजार रुपए बदली कराने के लिए। तो जो नालायक अपने नब्बे वर्ष की मां को कतार में लगा देते हो, उनको क्या पता माओ के सम्मान क्या होता है। मैं यहाँ shaheen bagh का जिक्र आपके सामने करना चाहता हूं, आता हूं। योगी ने क्या कहा? shaheen bagh की माओ के लिए कहा गया कि माएँ बिकाऊ हैं, अपनी माँ को तो चार हजार के लिए कतार में लगाते हो तो लगता है कि सबकी माँ कतार में लगने वाली है क्या? और इन संघ गिरोह की पूरी बोलती बंद कर दी, माँ बहनों ने मोर्चा संभाल दिया, पुरुषों को तो सड़क पे आने की अब जरूरत ही नहीं रही। ये कायर महिलाओं का मुकाबला करने लायक नहीं रह गए, इसलिए अब वो ये कह रहे हैं पुरुष रजाई में है और महिलाएं सड़क पे हैं। तुम्हारी ताकत और हैसियत तो जरा हटा के दिखाओ सड़कों से उन माँ बहनों का, तो मान जाऊंगा आपको। नहीं नहीं, देखिए बाबा, मुझे लगता है कि रामदेव को अपने आगे से बाबा हटा देना चाहिए, व्यापारी रामदेव होना चाहिए। जब वो आदमी शीर्ष शासन करता था तो ये एक टूटा हुआ स्कूटर उनके पास होता था। उन्होंने कहा कि हम भ्रष्टाचार के खिलाफ हैं। मैं आपके माध्यम से बताना चाहता हूं मोनू जी, हमारे देश में पतंजलि एक विद्यालय है, पतंजलि विद्यालय आयुष विद्यालय चलाते हैं कौन? रामदेव। और आयुष विद्यालय में फीस वसूली की गई अस्सी हजार की जगह ढाई लाख रुपए। और नैनीताल हाई कोर्ट का 2018 का सिंगल बेंच का फिर डबल बेंच का आदेश है पैसा वापसी करने के लिए। यह भ्रष्टाचारी बाबा रामदेव पतंजलि के नाम से जो आयुष विद्यालय चल रहा है, वहां पढ़ने वाले छात्र और छात्राओं के फीस वापसी नहीं कर रहा है। यह हाई कोर्ट के आदेश का पालन नहीं करता है कि पढ़े लिखे छात्र छात्राओं को, अरे देश और दुनिया में परिवर्तन तभी आता है जब छात्र और छात्राएं मैदान में आती है। तो आज़ादी के नारे गूंज रहे, वो कहते हैं हम रासुका लगाएंगे, देशद्रोह लगा मुकदमा बनाएंगे। आज मैं दोबारा से कहना चाहता हूं, आप देखिए इसको आपको समझना पड़ेगा कितने अनडेमोक्रेटिक लोग, अलोकतांत्रिक हैं ये। संघ का गठन 1925 में देश की आज़ादी के खिलाफ गठन किया गया था, इसकी भूमिका आप समझनी पड़ेगी। तब से लेकर आज तक एक भी महिला, किसी dalit को, किसी महिला को, किसी ओबीसी को, किसी अल्पसंख्यक को और किसी hindu को, सिख बौद्ध जैन को इन्होंने संघ का प्रमुख आज तक नहीं बनाया। बस रज्जू भैया और एक दो लोगों को इसलिए बनाया आटे में नमक के लिए। इस पर कब्जा है, किसका कब्जा है? हमारे देश में यहूदियों का एक परिवार भारत में आया जो नकली hindu बन गया और उसने देश में अपनी लठैतों की फौज खड़ी कर दी, जैसे पहले अंग्रेजों ने कर रखी थी, और उन लठैतों के बूचे ढाई सौ वर्ष तक राज किया। उसी तर्ज पर जाकर यहूदी परिवारों ने अपने लठैत खड़े कर रखे। मुझे लगता है जो अंग्रेजों ने तब सुपारी दी थी, आज संघ के गुर्गे और संघ के अनुयायी हमारे देश के साथ वही हसर कर रहे हैं जिसके लिए इन्होंने तब सुपारी ली थी। क्योंकि देखिए कैसे आ सकता है कोई पाकिस्तानी आठ फरवरी को सड़क, सड़क पर? सरकार इनकी, पुलिस इनकी, देश में इनका सीमा पर सेना लगी हुई है, बावजूद इसके जिस तरह के देवेंद्र आतंकी दिल्ली पर हमला करने वाला था अपने सहयोगियों के साथ, मुझे लगता है उसी तर्ज पर ही इनके इशारे पर कुछ गड़ा गड़बड़ होने वाला है। अब बिल्कुल कपिल मिश्रा को गिरफ्तार करके जेल में डाला जाना चाहिए और उसको थर्ड डिग्री का इस्तेमाल करके पूछा जाना चाहिए कि वो कौन-कौन पाकिस्तानी है और उनके आने के जरिए कौन से, वो जहाज से आएंगे, समुद्री मार्ग से आएंगे कि रेल से आएंगे, कहाँ से आएंगे, ये होना चाहिए। ये जो आप कह रहे हैं, एक तरफ तो हमारा भारत का चुनाव आयोग जा रहा है supreme court, वो कह रहा है कि अपराधियों को चुनाव में लड़ने का हक नहीं होना चाहिए। तो मैं ये जानना चाह रहा हूं कि जो डी एस फ़ोर के दर्शकों के माध्यम से मोदी सरकार से जानना चाहता हूं, क्या हमारे देश में गृह मंत्री की कुर्सी पर बैठा जो शख्स है जो जो गृह मंत्री कुर्सी बैठा जो शख्स है अमित शाह, इसको तड़ी पार किया था कोर्ट ने, मैंने नहीं किया था। तो क्या पुरस्कार देने के लिए क्या था, क्या सम्मानित करके तड़ी पार किया था क्या? अरे गृह मंत्री की कुर्सी पर तड़ी पार बैठा हुआ शख्स है, प्रधानमंत्री कुर्सी पर फर्जी डिग्री वाला बैठा शख्स है। और आपको बताता हूं एक और घटना, अभी कपिल मिश्रा सिर्फ चुनाव प्रचार का नहीं, मैंने कहा कि एफआईआर दर्ज करके इस आदमी को गिरफ्तार करके थर्ड डिग्री का इस्तेमाल करना चाहिए, पूछा जाना चाहिए कि 8 फरवरी को कौन-कौन पाकिस्तानी जिनको तू बुला रहा है। क्योंकि देखिए 25 दिसंबर 2015 को प्रधानमंत्री पाकिस्तान गए थे चुपके से बिरयानी खाने के लिए, और आतंकियों से क्या डील किया हमको मालूम नहीं है, लेकिन 2 जनवरी को पठानकोट पर आतंकियों ने हमला किया, उस षड्यंत्र में मोदी शामिल थे। आप समझ रहे हैं? मैं दूसरा घटना बताता हूं। हमारे पुलवामा में आतंकी हमले के विषय में खुफिया एजेंसी ने बोला था, उसको खारिज कर दिया रिपोर्ट को। दूसरी बात आई, कहा गया कि जवानों को जिंदा निकालने पहुंचाने के लिए जहाज दे दो, जहाजों की मांग खारिज कर दी। तीसरी बात है कि एक ही गाड़ी थी जो बुलेट प्रूफ नहीं थी, उस गाड़ी को विस्फोट पर हमला कर दिया गया तीन तीन सौ किलो आरडीएक्स से। पांचवी पांच तारीख को तीन बड़ी घटनाएं होती हैं। शाहीन बाग पुलिस लगती है, अमित शाह अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हैं, और क्या होता है, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय पर नकाबपोश हमला करते हैं और आज तक गिरफ्तार नहीं होते हैं। आप समझ रहे हो, इनके राज में आतंकी हमला करते हैं जेएनयू पर, गिरफ्तार नहीं होते, जामिया पर हमला करते हैं, पुलिस वर्दीधारी उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज नहीं होते हैं। और इसीलिए पिक एंड चूज का मामला है, इनका बोलेगा तो भाई प्रचार रोकेंगे बस।